Hello everyone, welcome back to Englishlearningcenter where you learn English in easy way. आज की english speaking practice में एक बार फिर से करेंगे हम daily use english sentences की प्रैक्टिस, जिन sentences को हम हिंदी में बातचीत में बोलते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फर्स्ट सेंटेंस इज, आज मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। I am not feeling well today. I am not feeling well today. आज मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा है। नेक्स्ट है, लोग तो कुछ ना कुछ बोलते ही रहते हैं। People keep saying something or the other. People keep saying something or the other. Next है, उनकी बातों पर ध्यान मत दो। Don't pay attention to their words. Don't pay attention to their words. अपने दिल की सुनो। अपने दिल की सुनो। Listen to your heart. Listen to your heart. अपने दिल की सुनो। आने से पहले मुझे बता देना। आने से पहले मुझे बता देना। Let me know before you come. Let me know before you come. या फिर हम बोल सकते हैं let me inform before coming. Let me inform before coming. Inform का मतलब होता है सूचित करना, मतलब बता देना। तुम्हें बहुत जल्दी है जाने की, मतलब तुम बहुत ज़्यादा उतावले हो रहे हो या बहुत ज़्यादा उत्साहित हो जाने के लिए, तो इसको हम बोलेंगे you are very excited to go. You are very excited to go. या बोल सकते हैं you are too eager to go. You are too eager to go. Eager का मतलब होता है उतावला, तो तुम जाने के लिए बहुत उतावले हो। इतना उतावलापन अच्छा नहीं है। इतना उतावलापन अच्छा नहीं है। Being so hasty is not good. Being so hasty is not good. Hasty का मतलब होता है उतावला। वह छोटी छोटी बातों पर रोना शुरू कर देती है। She starts crying over small things. She starts crying over small things. वह छोटी छोटी बातों पर रोना शुरू कर देती है। तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। You speak out my mind. You speak out my mind. तुमने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। वह मेरा करीबी दोस्त है। He is my close friend. He is my close friend. वह मेरा करीबी दोस्त है। वह मेरा दूर का रिश्तेदार है। वह मेरा दूर का रिश्तेदार है। He is a distant relative of mine. He is a distant relative of mine. मुझे बात पूरी कर लेने दो। Let me finish. आप सिंपली let me finish बोल सकते हैं। इतनी बकवास करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। There was no need to be so bullshit.
There was no need to be so bullshit. तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? What is on your mind? What is on your mind? तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है? बुरा मत मानो, इसको बोलेंगे don't feel bad. Don't feel bad या बोल सकते हैं डोंट गेट ऑफेंडेड, मतलब नाराज़ मत हो, यानी कि बुरा मत मानो। बुरा मत मानना, बुरा मत मानना, please don't mind, please don't mind. इसमें बुराई क्या है? इसमें बुराई क्या है? What is wrong in this? What is wrong in this? उसे मुंह बंद रखने को कहो, उसे मुंह बंद रखने को कहो। Tell him to keep his mouth shut. Tell him to keep his mouth shut या tell him to shut up. Tell him to shut up. उसे मुंह बंद रखने के लिए कहो। तुम इतने खर्राटे क्यों मारते हो? तुम इतने खर्राटे क्यों मारते हो? Why do you snore so much? Why do you snore so much? Next is वह रात भर खर्राटे लेता रहा। वह रात भर खर्राटे लेता रहा। He kept snoring throughout the night. He kept snoring throughout the night या he kept snoring all night. He kept snoring all night. वह रात भर खर्राटे लेता रहा। पैर मत हिलाओ, पैर मत हिलाओ। Don't swing your legs. Don't swing your legs मतलब पैरों को झुलाओ मत। वह जानी पहचानी सी लगती है। वह जानी पहचानी सी लगती है। She looks familiar to me. She looks familiar to me. वह जानी पहचानी सी लगती है। उसके पेट में कोई बात नहीं पचती। उसके पेट में कोई बात नहीं पचती। He can't keep any secret. He can't keep any secret. मुझे सब समझ आ रहा है। मुझे सब समझ आ रहा है। I am getting everything. I am getting everything. मुझे सब समझ आ रहा है। वह खुशी के मारे फूले नहीं समा रही है। She is on cloud nine. She is on cloud nine. Cloud nine एक फ्रेज होता है, इडियम होता है, जिसका मतलब होता है सातवें आसमान पर, मतलब बहुत ज़्यादा खुश। उसका मुस्कुराता हुआ चेहरा मुझे आज भी याद है। I still remember his smiling face. I still remember his smiling face. वह किसी काम का नहीं है। वह किसी काम का नहीं है। He is good for nothing. He is good for nothing. अपना काम जल्दी ख़त्म करो। अपना काम जल्दी ख़त्म करो। Finish your work quickly. Finish your work quickly.